So welcome back to my another video. तो इस वीडियो में हम लोग कवर करेंगे कि हमें अगर DHCP सर्वर को अगर कॉन्फ़िगर करना है as a different different VLANs तो कैसे कॉन्फ़िगर करना है और इन अ Cisco router. तो DHCP को हमने लास्ट क्लास में भी कवर किया था, जिसमें मैंने आपको बताया था कि अगर मेरे पास एक सिस्को का राउटर है उसके ऊपर DHCP सर्वर कॉन्फ़िगर करना है तो कैसे करना है। और उस वीडियो के अंदर मैंने सिक्स सिंगल नेटवर्क के अंदर मैंने कॉन्फ़िगर करना बताया था, यानी मेरे पास एक सिंगल नेटवर्क था और उसी नेटवर्क से सभी डिवाइसेस को आईपी मिल रहा था। लेकिन आज का जो है कॉन्सेप्ट वो एडवांस है थोड़ा सा, जिसमें मैं क्या करूंगा, इस सिस्को के राउटर के ऊपर डिफरेंट डिफरेंट वीलैंस के लिए कैसे आईपी प्रोवाइड करना है वो हम लोग कवर करेंगे, राइट। तो मेरे पास एग्जाम्पल है, मैं थोड़ा सा आपको सिनेरियो बता देता हूँ जो टोपोलॉजी है। तो यहाँ पे मेरे पास VLAN 10 and VLAN 20 है। VLAN 10 के लिए जो मैं नेटवर्क यूज करूंगा वो one ninety two one sixty eight ten dot zero slash twenty four का नेटवर्क, एंड VLAN 20 के लिए one ninety two one sixty eight twenty dot zero slash twenty four का नेटवर्क, राइट। और ये जो सिस्टम है ये VLAN 10 में है, this for VLAN 10, और ये सिस्टम रहेगा मेरा VLAN 20 में, राइट। तो इस सिस्टम को जो आईपी मिलेगा वो VLAN 10 से मिलेगा और इस सिस्टम को आईपी मिलेगा VLAN 20। तो ऐसे ही अगर मेरे पास और भी VLANs हैं तो एवरी VLAN के लिए मेरा राउटर क्या करेगा, एक सेपरेट नेटवर्क के लिए आईपी प्रोवाइड करेगा, ठीक है। उसके लिए आपको थोड़ा सा इसके अंदर जो कॉन्फ़िगर करना है राउटर के ऊपर, पहले तो ये कि सबसे पहले मुझे क्या करना पड़ेगा, कुछ स्टेप्स मैं आपको बता देता हूँ। सबसे पहला स्टेप, स्टेप वन, स्टेप वन में मुझे क्या करना होगा, जो मेरा राउटर है, ठीक है, इस राउटर के ऊपर एक ही जो इंटरफेस है ये गीगाबिट जीरो बाय वन है, जो कि स्विच के गीगाबिट जीरो बाय वन से ही कनेक्टेड है, राइट। अगर आप यहाँ पे देख सकते हैं जीरो बाय वन से जीरो बाय वन से कनेक्टेड है, राइट। तो मुझे क्या करना होगा, जो मेरा ये गीगाबिट जीरो बाय वन है ना, इसको सिर्फ एक, इसको क्या करना होगा, नो शटडाउन कमांड से मुझे क्या करना होगा, इस इंटरफेस को अप करना होगा पहला, ठीक है। लेकिन मुझे इसके ऊपर कोई आईपी एड्रेस कॉन्फ़िगर नहीं करना, मतलब मैं गीगाबिट जीरो के ऊपर no IP configuration, no IP configuration. तो अब आप कहोगे कि कोई आईपी एड्रेस आप नहीं देंगे तो कैसे मेरा, क्योंकि DHCP सर्वर को मुझे एक आईपी चाहिए होता है। तो मुझे क्या करना होगा, इस राउटर के ऊपर ना वर्चुअल, मुझे क्या करना होगा, इस राउटर के ऊपर वर्चुअल, गिव मी सेकेंड, मुझे क्या करना होगा, बेसिकली इस राउटर के ऊपर वर्चुअल इंटरफेसेस क्रिएट करने होंगे। Virtual interfaces create, virtual interface का मतलब मुझे इसके अंदर कोई लूप बैक इंटरफेस नहीं बनाना। मेरे को क्या करना होगा, इसी के अंदर वर्चुअल इंटरफेस मींस मुझे क्या बनाना होगा, सब इंटरफेसेस बनाने होंगे, सब इंटरफेसेस। तो सब इंटरफेसेस बनाने के लिए क्या करना होगा कि मेरे पास अगर मेरे, मेरा ये राउटर है, जिसमें राउटर, तो इस राउटर के गीगाबिट जीरो बाय वन है, राइट, ये मेरा फिजिकल इंटरफेस है। मुझे क्या करना होगा, दो सब इंटरफेसेस बनाने होंगे, सब इंटरफेसेस मुझे क्रिएट करने होंगे। अब मेरे पास दो वीलैन है, वीलैन 10 एंड वीलैन 20, तो मुझे दो सब इंटरफेसेस बनाने हैं। अगर मेरे नेटवर्क में कुछ 10 डिफरेंट डिफरेंट वीलैन्स है, वीलैन 10, 11, 12, 13, 14, तो इसका मतलब मुझे जितने नंबर ऑफ वीलैन होंगे उतने ही नंबर ऑफ सब इंटरफेसेस मुझे बनाने होंगे। और उस सब इंटरफेसेस के ऊपर मैं क्या करूंगा, आईपी प्रोवाइड करूंगा। तो पहला कॉन्फ़िगरेशन क्या है कि मुझे इस इंटरफेस को अप करना है और मुझे दो सब इंटरफेसेस क्रिएट करने हैं। तो मैं कुछ इस तरीके से क्रिएट करूंगा, जीरो बाय वन जो मेरा इंटरफेस है इसी के आगे डॉट, अगर मैं वीलैन 10 के लिए मेरे पास, तो मैं डॉट टेन नंबर से मैं क्या करूंगा, एक इंटरफेसेस क्रिएट करूंगा। तो सबसे पहले हम क्या करते हैं, इंटरफेसेस पे चलते हैं, पहले दो सब इंटरफेसेस क्रिएट कर लेते हैं, राइट। तो मुझे इस राउटर को एक्सेस करना है, यहां से नो करना है, इनेबल कॉन्फ़िगरेशन मोड। सबसे पहले क्या करना है आपको, आपको इंटरफेस गीगाबिट जीरो बाय वन पे जाना है और इसको नो शट करना है, क्योंकि मेरा गीगाबिट जीरो बाय वन ही यहाँ पे कॉन्फ़िगर्ड है, कनेक्टेड है, ठीक है। तो मैंने क्या किया, सिर्फ जीरो बाय वन के अंदर मैंने इस इंटरफेस को क्या किया, नो शट किया, लेकिन मुझे इसके ऊपर कोई आईपी एड्रेस नहीं देना है, ठीक है। यहाँ से आपको एग्जिट करना है। नाउ अब आपको क्या करना है, इसके अंदर सब इंटरफेसेस बनाने हैं। तो सब इंटरफेसेस बनाने के लिए क्या करना है, इंटरफेस गीगाबिट जीरो बाय वन, ये आप जो आपका फिजिकल इंटरफेस है वो आपको एज it is लिखना है, साथ में आपको एक डॉट लगाना है और उसके बाद आपको एक इंटरफेस का नंबर देना है। तो यहाँ पे आप अगर मैं क्वेश्चन मार्क करूं, डॉट के बाद यहाँ पे क्वेश्चन मार्क करूं, डॉट के बाद यहाँ पे मैं क्वेश्चन मार्क करता हूं, तो आप देख सकते हैं कि इतने नंबर ऑफ इंटरफेसेस मैं बना सकता हूं, सब इंटरफेसेस, राइट। तो यहाँ पे मैं नंबर कुछ भी दे सकता हूं, फ्रॉम 1 से लेके और फ्रॉम 0 से लेके इतने नंबर ऑफ इंटरफेसेस मैं बना सकता हूं। लेकिन फॉर the identification कि मेरा ये जो सबनेट, जो मेरे सब इंटरफेस मैं बना रहा हूं, ये किस वीलैन के लिए बना रहा हूं, वीलैन 10 के लिए या वीलैन 20 के लिए। तो इसीलिए हम लोग क्या करते हैं, जो मेरे वीलैन का नंबर होता है उसी नंबर से मैं यहाँ पे सब इंटरफेसेस क्रिएट करता हूं। लाइक मेरे पास अगर वीलैन 10 है तो मैं यहाँ पे लिखूंगा गीगाबिट जीरो बाय वन, जो फिजिकल इंटरफेस है वो एज it is रहेगा, डॉट लगा के आपको 10 लिख देना है। <clears throat> तो ये मेरा क्या रहेगा कि जो मेरा ये इंटरफेस है, सब इंटरफेस है जीरो बाय वन डॉट टेन, ये वीलैन 10 को रिप्रेजेंट करेगा। मैं बार बार बता रहा हूं यहाँ पे कि आप यहाँ पे नंबर कुछ भी दे सकते हैं, 0 से लेके आपके पास ये नंबर ऑफ <clears throat> interfaces है, लेकिन फॉर the identification कि मेरा ये सब इंटरफेस किस वीलैन को, किस वीलैन को बिलोंग करता है, इसलिए मैं वही नंबर यहाँ पे दूंगा ताकि मेरे को क्या रहे, इजी रहे अंडरस्टैंडिंग के लिए, राइट। तो मैं यहाँ पे वीलैन 10 के लिए मैं यहाँ पे डॉट टेन लगा दूंगा, ठीक है। और इसके बाद मैं इसके ऊपर आईपी इंटर, आप यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे लिखा रहा है सब इंटरफेसेस, ठीक है। तो मैं सब इंटरफेसेस के अंदर आ चुका हूं। अब मैं अगर यहाँ पे आईपी एड्रेस प्रोवाइड करूं, आईपी एड्रेस 192.168.10.1, मैं गेटवे एज अ, जो मेरा ये आईपी एड्रेस एज अ गेटवे की तरह भी काम करेगा, तो मैं एक आईपी एड्रेस प्रोवाइड करूंगा 255.258.25.0। लेकिन अभी मैं अगर ये आईपी एड्रेस कॉन्फ़िगर करूंगा, ये आईपी एड्रेस कॉन्फ़िगर नहीं होगा।
क्या बता रहा है? Configuration IP routing on a LAN sub interfaces is only allowed if that sub interfaces is already configured as a part of I triple eight zero two. मतलब क्या है कि आपको इस सब इंटरफेसेस के ऊपर एक इनकैप्सुलेशन, अगर आपको वीलैन के बारे में पता है, <clears throat> अगर आपने ट्रंकिंग पढ़ा है, मारो मैं एज्यूम भी करता हूं क्योंकि ये जो वीडियोस मैं बना रहा हूं मैं उन लोगों के लिए बना रहा हूं जो ऑलरेडी इन चीजों के बारे में जानते हैं, ठीक है। ये फ्रेशर्स के लिए नहीं है, अगर आपने सीसीएनए पहले से किया होगा तो ये उन्हीं के लिए, ताकि आपको एक एडिशनल चीजें आपको सीखने को मिले, ठीक है। तो यहाँ पे क्या है कि मुझे एक सब इंटरफेसेस बनाना है, लेकिन सब इंटरफेस का बन गया, लेकिन मुझे उसको ऊपर आईपी एड्रेस प्रोवाइड करना है, लेकिन उस आईपी एड्रेस को प्रोवाइड करने के लिए मुझे इसके ऊपर एक इनकैप्सुलेशन इनेबल करना होगा जो कि डॉट वन क्यू है, ठीक है, जो कि वीलैन ट्रंकिंग के लिए हमारा यूज होता है, ठीक है। तो मुझे सबसे पहले सब इंटरफेसेस के ऊपर अगर आईपी एड्रेस प्रोवाइड करना है तो मुझे बताना पड़ेगा इनकैप्सुलेशन डॉट वन क्यू, और ये जो मेरा जो इंटरफेस है ये डॉट वन क्यू का जो मैं बना रहा हूँ ये किस वीलैन के लिए बना रहा हूँ, तो वीलैन 10 के लिए, तो आपको यहाँ पे वीलैन 10। अगर आपको डॉट वन क्यू के बारे में नहीं पता तो मुझे प्लीज कमेंट में बता दे, तो मैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर मैं ये डॉट वन क्यू क्या है, इसका क्या काम होता है ट्रंकिंग के अंदर, वो मैं इन डिटेल में आपको बता दूंगा, ठीक है। लेकिन मैं एज्यूम करता हूं क्योंकि ये ऑलरेडी, अ, उन लोगों के लिए बना रहा हूं जो कि कमांड्स को हैंड्स ऑन करना चाहते हैं, जो ऑलरेडी सीसीएनए सीसीएनपी कर चुके हैं, ठीक है। तो ये सीसीएनए हो या आप सीसीएनपी से हो, उन्हीं लोगों के लिए वीडियोस मैं बना रहा हूँ, राइट। तो इनकैप्सुलेशन में यहाँ पे डॉट वन क्यू और उसके बाद आपको यहाँ पे उस वीलैन का नंबर, यानी इस इंटरफेसेस को आप किस वीलैन के लिए यूज करना चाहते हो, तो वीलैन 10 के लिए तो मैं लिख देता हूँ यहाँ पे वीलैन 10, ठीक है। तो बस यहाँ पे आपको इंटरफेस के अंदर क्या लिखना है, encapsulation that dot one Q और उसके बाद उस वीलैन का नंबर, ठीक है। और अब अगर मैं आईपी एड्रेस प्रोवाइड करूं one ninety two one sixty eight ten dot one two fifty five dot two fifty five dot two fifty dot zero, now you can see IP address has been provided. तो do show IP interface brief, एक बार इसको मैं वेरीफाई भी कर लेता हूं। तो अब यहाँ पे देख सकते हैं कि गीगाबिट जीरो बाय वन डॉट टेन एक सब इंटरफेस बन गया है और इसके ऊपर आईपी एड्रेस मैंने ये दे दिया है और इसका स्टेटस अप है, प्रोटोकॉल भी अप है। लेकिन आप ये देख सकते हैं जीरो बाय वन के ऊपर आपको कोई आईपी एड्रेस यहाँ पे नहीं मिलेगा। लेकिन बस आपको इसको क्या करना है, नो शट जरूर करना है, अदरवाइज अगर आपका ये इंटरफेस अप नहीं होगा तो सब इंटरफेसेस आप क्रिएट नहीं कर सकते, राइट। तो ऐसे ही मैं वीलैन 20 के लिए भी बनाऊंगा। तो मुझे अब यहाँ पे क्या करना होगा, यहाँ से एग्जिट करते हैं। अब मैं लिखूंगा interface, interface gigabit zero by one, जो आपका फिजिकल इंटरफेस वो एज इट is लिखना है और डॉट लगा के 20, ठीक है। फिर उसके बाद आपको क्या लिखना है यहाँ पे, इनकैप्सुलेशन और डॉट वन क्यू और किस वीलैन के लिए, 20 के लिए, ठीक है। देन आईपी एड्रेस प्रोवाइड कर दें, तो मैं यहाँ पे आईपी एड्रेस इस इंटरफेस को देना चाहूंगा one ninety two one six eight twenty dot one two five five two five five two five five dot zero, that's it. Command को सेव कर लेते हैं डू राइट कमांड से, एग्जिट करते हैं, एग्जिट करते हैं और यहाँ पे कमांड देते हैं show IP interface brief exclude pipe sign लगा के अनअसाइन। तो एक बार देख लेते हैं। तो gigabit zero by one, one dot ten के ऊपर हमारा ये आईपी एड्रेस है और ट्वेंटी, अ, वन डॉट ट्वेंटी के ऊपर ये आईपी एड्रेस है। <coughs> Sorry, now next step, next step में मुझे क्या करना है कि मुझे ये, अ, इस, इस जो राउटर है, इस राउटर के ऊपर DHCP के पूल क्रिएट करने हैं। तो मुझे यहाँ पे दो पूल क्रिएट करने होंगे, एक वीलैन 10 के लिए और एक वीलैन 20 के लिए। तो मैं कॉन्फ़िगर मोड पे जाता हूँ। DHCP का पूल क्रिएट करने के लिए कमांड होता है आईपी DHCP पूल, और उसके बाद आपको पूल का नाम देना है। तो पहले मैं वीलैन 10 के लिए लिखूंगा, तो मैं यहाँ पे वीलैन 10 ही नाम दे देता हूँ। ये जो पूल मैं क्रिएट कर रहा हूँ फॉर the VLAN 10, तो मैं पूल का नाम भी क्या रखता हूँ, वीलैन 10, ठीक है। और उसके बाद आप वीलैन 10 को कौन से नेटवर्क से आईपी देना चाहते हो, तो I will say network 192.168.10.0 network से मैं आईपी एड्रेस प्रोवाइड करना चाहता हूँ, ठीक है। 255.255.255.0 सब नेट मास्क मैं ये रखना चाहता हूँ। तो मैंने एक पूल क्रिएट किया, आईपी DHCP पूल, पूल का नाम वीलैन 10। आप यहाँ पे कुछ भी नाम दे सकते हैं। फॉर the identification मैंने नाम वही दिया जो कि मेरे को अंडरस्टैंड हो पाए कि अगर मैं बाद में इसको देख जाऊं, देख सकूं तो, ठीक है। सो now तो नेटवर्क मैंने ये दे दिया, जस्ट एंटर। ऐसे ही मैं वीलैन ट्वेंटी के लिए भी करूंगा, लेकिन मैं उससे पहले मैं यहाँ पे वीलैन 10 के अंदर ये नेटवर्क देना चाहता हूँ। और उसके बाद मैं सिस्टम्स के ऊपर जो भी सिस्टम आईपी एड्रेस ले उसके साथ डिफॉल्ट गेटवे मैं क्या देना चाहता हूँ, तो उसके मैं लिखूंगा डिफॉल्ट राउटर। ये आप गेटवे क्या प्रोवाइड करना चाहते हो, तो गेटवे मैं प्रोवाइड करना चाहता हूँ one ninety two one sixty eight ten dot one, जो कि मेरे राउटर के इंटरफेस का आईपी एड्रेस है, ठीक है। यही मेरा गेटवे के लिए रिप्रेजेंट करेगा। साथ साथ मैं डीएनएस एड्रेस भी देना चाहता हूँ, तो मुझे डीएनएस एड्रेस भी देना चाहूँ, कुछ भी दे सकता हूँ। तो मैं यहाँ पे डीएनएस एड्रेस दे देता हूँ, जैसे कि eight dot eight dot eight dot eight. तो मेरे जितने भी वीलैन 10 के जो यूजर्स होंगे उनको आईपी ten dot one ninety two one से टेन डॉट जीरो स्लैश नेटवर्क से मिलेगा, ट्वेंटी फोर नेटवर्क से मिलेगा आईपी एड्रेस। साथ साथ उसको ये गेटवे मिलेगा और प्लस इसको ये वाला डीएनएस एड्रेस मिलेगा, ठीक है। और अभी अगर मुझे यहाँ पे कुछ और कॉन्फ़िगरेशन करना है, लाइक मेरे को ये चाहता हूँ कि मेरे जो यूजर्स हैं जो वीलैन 10 के हैं उनको जो आईपी एड्रेस स्टार्टिंग में जो मिले वो रेंज मिले उनको हंड्रेड से one ninety two one six ten dot hundred से पहली आईपी मिले वो टेन डॉट हंड्रेड। तो मुझे उसके लिए क्या करना होगा कि मुझे टेन डॉट वन से लेकर नाइनटी नाइन आईपी एड्रेस को एक्सक्लूड करना होगा, जिससे होगा क्या कि जितने भी मेरे वीलैन 10 के जो यूजर्स होंगे उनको 1 से लेकर 99 आईपी नहीं मिलेगा, और जो नेक्स्ट आईपी मिलेगा यानी जो पहली आईपी देगा मेरा राउटर वो one ninety two one sixty eight ten dot hundred से देना होगा। तो उसके लिए मुझे क्या करना होगा, उसके लिए मुझे करना होगा यहाँ पे IP DHCP exclude address, IP DHCP excluded address sorry, उसके बाद one ninety two one sixty eight ten dot one, मैं चाहता हूं कि टेन डॉट वन से लेके one ninety two one sixty dot ten dot ninety nine, यहां तक मेरा राउटर आईपी एड्रेस ना दे, ठीक है। तो टेन डॉट वन से लेकर नाइनटी नाइन एक्सक्लूड हो जाएंगे, जो पहली आईपी मिलेगी वो टेन डॉट हंड्रेड मिलेगा। देखेंगे उस चीज के लिए अभी आगे हम। ऐसे ही मुझे वीलैन ट्वेंटी के लिए भी करना रहेगा। तो सबसे पहले मैं लिखूंगा आईपी DHCP पूल, पूल का नाम क्या रखूंगा मैं, वीलैन ट्वेंटी, कुछ भी नाम रख सकते हो, बट मैं आइडेंटिफिकेशन के लिए मैंने सेम नाम रखा वीलैन टेन एंड ट्वेंटी, ट्वेंटी रखा है। नाउ उसके बाद मैं यहाँ पे नेटवर्क यूज करना चाहूंगा one ninety two one sixty eight twenty dot zero और सबनेट मास्क को two five five two five five two five five dot zero मिले। साथ में इसको जो डिफॉल्ट गेटवे मिले, यानी डिफॉल्ट राउटर कमांड है, डिफॉल्ट राउटर लिख के one ninety two one sixty eight twenty dot one, ये इसको डिफॉल्ट गेटवे मिले उस नेटवर्क के, यानी वीलैन ट्वेंटी के नेटवर्क में जो भी यूजर्स आते हैं तो उसको डिफॉल्ट गेटवे ये मिले। और साथ साथ डीएनएस एड्रेस मैं चाहता हूँ यही मिले एट डॉट एट डॉट एट, कुछ भी आप दे सकते हो यहाँ पे आईपी, जो भी डीएनएस सर्वर के आपके आईपी एड्रेस है वो आपको यहाँ पे देना है। मैं यहाँ पे एज्यूम कर रहा हूँ कि मैं गूगल का डीएनएस एड्रेस यहाँ पे देना चाहूंगा, ठीक है। तो उसके बाद मैं चाहता हूँ कि मेरे जो ट्वेंटी के जो नेटवर्क के जो यूजर्स होंगे, यानी ट्वेंटी वीलैन के जो यूजर्स होंगे, उनको पहली आईपी मिले फिफ्टी से, यानी पहला यूजर जो आए उसको पहला आईपी क्या मिले, फिफ्टी मिले। तो वन से लेके फोर्टी नाइन तक मुझे क्या करना रहेगा, एक्सक्लूड करना पड़ेगा। तो मैं क्या लिखूंगा, आईपी, ये आपको कॉन्फ़िगरेशन कमांड पे चलाना होगा, कॉन्फ़िगरेशन मोड पे ये कमांड चलेगी, IP DHCP exclude address, exclude address के बाद one ninety two one sixty eight twenty dot one से लेके one ninety two one sixty eight twenty dot forty nine तक आईपी एड्रेस आपको नहीं देना है। That's it. यहाँ पे मेरे राउटर की एक कॉन्फ़िगरेशन डन है। तो मैंने क्या किया, पहले सब इंटरफेसेस क्रिएट किए, उसके बाद मैंने उनके ऊपर आईपी एड्रेस प्रोवाइड किया और मैंने दो DHCP के पूल क्रिएट किए फॉर वीलैन टेन एंड ट्वेंटी। टेन के लिए नेटवर्क रखा मैंने टेन डॉट जीरो और जो डिफॉल्ट गेटवे रखा टेन डॉट वन और डीएनएस एड्रेस eight dot eight. Same thing मैंने वीलैन ट्वेंटी के लिए भी किया, ठीक है। अब मुझे क्या करना होगा, अब नेक्स्ट मेरे को स्विच के ऊपर आना है। इस स्विच के ऊपर वीलैन टेन एंड वीलैन ट्वेंटी दो वीलैन क्रिएट करने होंगे। मेरा ये वाला यूजर जो है टेन जीरो डॉट स्लैश वन के साथ जो कनेक्टेड है ये वीलैन टेन में रहेगा और जीरो डॉट स्लैश जो टू है वो मेरा वीलैन ट्वेंटी में रहेगा। तो पहले वीलैन टेन एंड ट्वेंटी क्रिएट कर लेते हैं। तो मैं यहाँ पे सबसे पहले कॉन्फ़िगरेशन मोड पे जाऊंगा और मैं लिखूंगा वीलैन टेन, सॉरी यहाँ पे मेरा नाइनटीन हो गया है, तो वीलैन टेन एंड वीलैन ट्वेंटी, मैंने दो वीलैन क्रिएट कर लिए, ठीक है। मैं क्या करूंगा, इंटरफेस फास्ट एथरनेट जीरो बाय वन पे जाऊंगा और मैं लिखूंगा स्विच पोर्ट मोड एक्सेस। आपको पता है क्योंकि <clears throat> ऑलरेडी ये जो मेरे डिवाइसेस एंड हो जो कनेक्टेड होते हैं उसका जो पोर्ट है वो एक्सेस रहता है, तो मैंने इसलिए switch port mode access manually मैंने इस पे कॉन्फ़िगर कर दिया। अगर आप ये कमांड नहीं भी देंगे तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं है, आपका by default port access mode पे ही रहता है, <clears throat> लेकिन मैंने मैनुअली इसको एक्सेस पोर्ट पे बना दिया है।
Now switch port access VLAN मुझे किसमें डालना है इस इंटरफेस को, वीलैन 10 में। ऐसे ही मैं इंटरफेस फास्ट एथरनेट 0/2 पे जाऊंगा, स्विच पोर्ट मोड एक्सेस लिखूंगा and then switch port access VLAN 20। और साथ साथ मुझे क्या करना होगा, ये जो मेरा इंटरफेस है 0/1 स्विच का, उस इंटरफेस को मुझे ट्रंक पोर्ट बनाना पड़ेगा, अदरवाइज मेरे को आईपी एड्रेस नहीं मिलेगा। अगर मैं यहाँ पे इस पोर्ट को मैं ट्रंक ना बनाऊं तो मेरे को आईपी एड्रेस नहीं मिलेगा। मैं आपको दिखा भी देता हूं। मैं क्या करता हूँ, पीसी वन पे आता हूँ, डेस्कटॉप पे आता हूँ और आईपी कॉन्फ़िगर में यहाँ पे क्या लिखूंगा, DHCP. लेकिन मैं जैसे DHCP पे क्लिक करूंगा, यहाँ पे देखिए रिक्वेस्टिंग फॉर आईपी एड्रेस आ रहा है, बट यहाँ पे फेल्ड हो जाएगा। लिखा रहा है DHCP failed, IP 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 is being used, मतलब इसको आईपी एड्रेस नहीं मिला। क्यों नहीं मिला? Because of कि ये जो पोर्ट है, ये जो लिंक है, ये ट्रंक लिंक नहीं है। तो स्विच का जो लिंक होगा उसको मुझे क्या बनाना पड़ेगा, ट्रंक लिंक। तो इंटरफेस गीगाबिट 0/1 जो कि राउटर से कनेक्टेड है, उसको मुझे स्विच पोर्ट मोड क्या करना होगा, ट्रंक। ये मिनिमम रिक्वायरमेंट है आपके स्विच के ऊपर, आपका जो पोर्ट है वो ट्रंक ही होना चाहिए। अब अगर मैं अब अगर मैं इस स्विच सिस्टम पे आऊं और यहाँ पे जाके मैं अब यहाँ पे DHCP पे क्लिक करूं, तो आप देखेंगे यहाँ पे 10.100 जो पहली आईपी मिली है, 192.110.100, सबनेट मास्क को जो हमने प्रोवाइड किया था 255.25.0 वो मिला है। डिफॉल्ट गेट में हमने 10.1 प्रोवाइड किया था और डीएनएस एड्रेस हमने ये प्रोवाइड किया था। तो ये सारी आईपी एड्रेस को मिल चुका है। सेम थिंग अगर मैं पीसी टू पे जाऊं तो यहाँ पे भी अगर मैं DHCP पे क्लिक करूं तो उसको 50 आईपी मिलना चाहिए, पहली आईपी देखिए कौन सी 192.168.20.50। ऐसे वील जितने भी नंबर ऑफ वीलैंस हो आपके पास उतने ही number of sub interfaces create कीजिए और आप इजीली इसके ऊपर आईपी एड्रेस प्रोवाइड कर सकते हैं। तो पहले तो मैं ये चेक करूँगा क्या ये कॉन्फ़िगर तो करने के बाद क्या ये दोनों सिस्टम आपस में पिंग कर पा रहे नहीं कर पा रहे, क्योंकि दोनों डिफरेंट नेटवर्क में है। तो आप क्या करें, आप यहाँ पे आ जाएं, इसका जो आईपी एड्रेस है आईपी कॉन्फ़िग कमांड से आप चाहें तो आईपी एड्रेस देख सकते हैं, आईपी कॉन्फ़िग। तो मेरे सिस्टम की आईपी है 192.168.10.100 और मैं इससे पिंग करूंगा 192.168.20.50 वाले सिस्टम को, और ये पिंग होना चाहिए। ये देखिए पिंग होना शुरू हो गया है। तो जैसे ही आप कोई भी, अगर आप मान के चले मैंने एक और सिस्टम कनेक्ट किया अपने नेटवर्क में, ठीक है, और इसको मैंने स्विच के पोर्ट नंबर 3 से कनेक्ट कर दिया, स्विच के पोर्ट नंबर 3 से, और मैं इस पोर्ट पे, इस पोर्ट को क्या करूंगा, वीलैन 10 में 20 में डाल देता हूं, किसी एक व्हील इंटरफेस में डाल देते हैं। इंटरफेस एक काम करते हैं, इंटरफेस फास्ट एथरनेट 0/3 पे चलते हैं। इसको मैं स्विच पोर्ट मोड एक्सेस करता हूं पहले, और स्विच पोर्ट एक्सेस वीलैन इसको 20 में डालता हूं, ठीक है। तो 20 में आ गया सिस्टम ये वाला। तो अब मैं जैसे ही सिस्टम पे आऊंगा और मैं इसको क्लिक करूंगा तो इसको आईपी जो मिलेगा वो twenty dot fifty one IP देखिए। तो जैसे जैसे आप आईपी एड्रेस प्रोवाइड करें, जैसे जैसे आप डिवाइसेस कनेक्ट करेंगे उसको उस वीलैन से आईपी एड्रेस मिलना शुरू होगा। तो ये एक एडवांस कॉन्फ़िगरेशन था DHCP का, जिसके अंदर हम क्या कर सकते हैं, एक राउटर के ऊपर मल्टीपल वीलैन के लिए DHCP सर्वर कॉन्फ़िगर कर सकते हैं। आई होप कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर आपको इस वीडियो में थोड़ा सा भी डाउट आया हो या कुछ चीज़ समझ में ना आया हो तो मुझे कमेंट करें ताकि मैं आपके डाउट्स को क्लियर कर सकूं, ठीक है। इसके बाद जो मैं नेक्स्ट वीडियो लेके आऊंगा DHCP का, कि DHCP सर्वर को हम कैसे प्रोटेक्ट कर सकते हैं और ये DHCP सर्वर को कैसे सिक्योर कर सकते हैं इन our network. तो नेक्स्ट पार्ट हमारा DHCP की सिक्योरिटी रहेगी। तो चैनल को सब्सक्राइब करें अगर आप पहली बार आए हैं तो, और वीडियो को लाइक करें अगर वीडियो आपको पसंद आ रही है तो। और ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें ताकि आपको नोटिफिकेशन मिल जाए। तो मिलते हैं अपने अगले वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, take care and good night.